नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है bharat jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel bharat vlogs पर। और आज के इस वीडियो के अंदर हम एक अनबॉक्सिंग करने वाले हैं लगेज की। जी हाँ, एक सूटकेस के बारे में वीडियो बनाने वाला हूं, क्योंकि एक्चुअली हम सब लोग जब भी ट्रैवल करते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी रिक्वायरमेंट, हमारा जो ट्रैवल पार्टनर होता है वो हमारा लगेज भी होता है। अलग-अलग जगह पर हमें अलग-अलग तरह के लगेज बैगेज की रिक्वायरमेंट होती है। तो आज है हमारे सामने यहाँ पर असेंबली की तरफ से आने वाला एक 20 इंच प्लस 24 इंच का कॉम्बो स्टार्क हार्ड साइड वाला जो लगेज आता है वो है, जिसके अंदर हम लोग चेक इन बैग्स भी लेके जा सकते हैं, मतलब कैबिन बैग्स अगर आप फ्लाई कर रहे हैं तो आप आपके साथ में भी रख सकते हैं। और एक दूसरा और है, उसके अंदर आप उसको लगेज के अंदर भी लगा सकते हैं। किस तरह की क्वालिटी है, क्योंकि जब भी हम लगेज के बारे में बात करते हैं तो हमें तीन चार चीजों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहली चीज कि उसकी क्वालिटी क्या है, उसकी ड्यूरेबिलिटी क्या है, कितना स्ट्रांग है वो। दूसरी चीज उसका कंफर्ट कैसा है, जब उसको लेकर चल रहे हैं तो उसके व्हील कैसे होंगे, वो कितना इजी होगा हमारे लिए। तीसरी चीज कि उसके अंदर स्पेस कितना है, किस तरह से हम हमारी चीजों को उस बैग के अंदर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। चौथी चीज वो लुक वाइज कैसा दिखाई देता है। पहले के जमाने में कुछ अलग चीजें, सब चीजें चल, चला दिया करते थे लोग, लेकिन आज हमें लुक एक बहुत बड़ा मैटर फील करवाता है। और last not on the list कि प्राइजेस कितनी है, क्योंकि हमारा बजट भी यहां पर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा वाइल सेलेक्टिंग our luggages. अब वक्त नहीं गवाते हैं और अनबॉक्स करते हैं असेंबली की तरफ से आने वाले Stark hard side luggage combo pack को। सो, दोस्तों सबसे पहले ये मैंने मंगवाया है directly assembly travel dot com website से, डायरेक्टली वेबसाइट से मंगवाया, तो हमें कुछ इस तरह की पैकेजिंग मिलती है और इस पैकेजिंग को हम लोग अनबॉक्स करते हैं। सो, दोस्तों ये है हमारे पास में यहाँ पर ग्रीन कलर का 24 इंच का एक लगेज पैक हार्ड है और हम इसको ओपन करते हैं। और ओपन करने के बाद में इसमें एक और मिलता है हमें 20 इंच का एक और लगेज। सो, सबसे पहले इसकी बात करें 20 इंच के अंदर क्वालिटी की बात करूं तो काफी लाइट वेट है, हल्का है, लेकिन इसका जो मटेरियल है वो काफी अच्छा है। एक्चुअली ये सॉफ्ट थोड़ा सा दिया गया है, थोड़ा सा हार्ड भी है। ये इस वजह से ताकि जब इसको फेंका जाए, क्योंकि बट ऑब्वियस आपको पता है एरोप्लेन में क्या होता है कि लोग इसको फेंकते हैं, सो ये वहां पर टूटे नहीं, इसके लिए इसका जो मटेरियल है काफी अच्छा लग रहा है। ग्रीन कलर है इसका। और अगर मैं बात करूं इसकी जीप की, जीप भी काफी सॉफ्ट है।
यहाँ पर मिलता है हमें इसका ट्रॉली। सो, ये भी काफी अच्छा यहाँ पर फिलहाल लग रहा है मुझे। मैंने एक चीज यहाँ पर हमें कस्टमाइज टैग मिलते हैं असेंबली की तरफ से, जो हर जगह पर मुझे आज तक देखने के लिए नहीं मिले हैं। यहाँ पर मेरे नाम से यहाँ पर इन्होंने ये भेजा है। सो एक काफी अच्छा टैग है जो हम हमारे लगेज को आइडेंटिफाइड कर सकते हैं। बाकी अगर यहाँ पर बात करें इसके व्हील के बेस की, तो व्हील भी काफी अच्छे हैं और काफी स्मूथ है। सो काफी अच्छा है फिलहाल ये। अब हम लोग जो 20 इंच का है उसको देखते हैं खोलकर एक बार। सो, दोस्तों ये जो 20 इंच का जो है उसके अंदर ड्यूल टोन हमें मिलती है। जो ऊपर है वो व्हाइट मतलब ग्रेश टाइप का है और बाकी यहाँ पर एक ग्रीन टाइप का है। अलग-अलग कलर वेरिएंट है वो आपको मिल जाएंगे वेबसाइट के ऊपर। और ये जो अलग से दिया हुआ है इसके अंदर हम लोग आराम से बहुत ही इजीली ओपन है कि यहाँ पर आप आपका लैपटॉप या फिर अदर चीजें यहाँ पर रख सकते हैं। और पॉकेट और ऑर्गेनाइजिंग काफी अच्छे से दिया हुआ है। और अगर बात करें इसके अंदर की तो इसको भी खोल लेते हैं एक बार। सो, इसके अंदर हमें मिलता है एक ये ऊपर का कवर, क्योंकि लगेज हमें हमेशा तो यूज नहीं होते हैं, लेकिन जब भी अगर यूज नहीं होंगे तो घर पर आप इसको अच्छे से कवर करके रख सकते हैं, जो इसकी लाइफ को बढ़ाएगा, गंदा नहीं होगा। दोनों के लिए हमारे पास में 24 इंच के लिए भी है और 20 इंच के लिए भी है। तो ये कुछ इस तरह के अलग से मटेरियल के कवर यहाँ पर काफी अच्छे से दिए हुए हैं, जो एक अच्छी बात है। हर लगेज के साथ में हमें ये चीज नहीं मिलती है। इसके साथ में हमें और चीजें मिल रही है। ये देखिए पाउच है। अब इस पाउच में क्या है वो देख लेते हैं। सो, एक तो हमें ये वाला पाउच मिलता है, इसके अंदर हमें मिलती है तीन बोतल कि अगर आप इसके अंदर शैम्पू है, ऑयल है या फिर आपका बॉडी वॉश है, कुछ भी कैरी करके लेके जा सकते हैं। उसके साथ में बहुत सारी छोटी-छोटी चीजों को रखने के लिए यहाँ पर पूरे ऑर्गेनाइजर्स दिए हुए हैं, जो हर लगेज बैग के अंदर नहीं मिलते हैं। स्पेशली जब मैं ढूंढ रहा था तो मुझे ये सब चीजें काफी इंप्रेसिव लगी। सो मैंने सोचा कि क्यों नहीं इसको एक बार ट्राई किया जाए। इसके अलावा हमें यहाँ पर मिलता है शूज रखने के लिए एक पाउच कि हम हमारे शूज हैं वो भी अच्छे से रख पाएं और हमारे कपड़े गंदे ना हो, उसके लिए हमें ये मिलता है। ये भी काफी अच्छी चीज है। तीसरा यहाँ पर एक ये बड़ा सा पाउच जिसके अंदर आप आपके कपड़े सलीके से रख सकते हैं। एक और है वो हमारे सेकेंडरी के लिए, मतलब एक के साथ में आपको एक मिल जाता है। अगर मैं 20 इंच के अंदर यहाँ पर स्पेस की बात करूं तो काफी अच्छा स्पेस हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। प्लस अगर ऊपर की साइड में देखें यहाँ पर, सो यहाँ पर भी हमें एक स्पेस देखने के लिए मिलता है, लेकिन इसका जो स्पेस है वो थोड़ा सा कम है क्योंकि हमें यहाँ पर बैक साइड में भी एक यहाँ पे मिल रहा है, इस वजह से इसका जो स्पेस है वो थोड़ा सा मुझे कम लगा।
बाकी ओवरऑल काफी अच्छा है यहाँ पर ये भी। तो दोस्तों ये जो दोनों बैग हैं उसके अंदर हमें लुक के हिसाब से काफी अच्छे लग रहे हैं। बस एक चीज मुझे लगी है, अगर इसके अंदर भी ड्यूल टोन यहाँ पर अगर मिल जाता हमें तो वो हमारे लिए काफी अच्छा हो सकता था। इसके अंदर ड्यूल टोन नहीं है, इसके अंदर है तो ड्यूल टोन का जो लुक है वो आप खुद देख रहे हैं कि काफी अच्छा लग रहा है। दूसरी चीज अगर मैं इसके बारे में बात करूं तो लाइट वेट है काफी, जो हमारे लिए काफी अच्छी चीज होती है। जब भी हम लोग ट्रैवल करते हैं तो जितना हल्का हो चीजें उतनी हमारे लिए ज्यादा अच्छी रहेगी। और इसके बाद में हमें लॉक्स देखने के लिए मिल जाते हैं। यहाँ पर ये देख रहे हैं ये लॉक्स हैं, तो लॉक्स भी यहाँ पर दोनों के अंदर दिए गए हैं। हैंडल कुछ अलग से हैं, ये देखिए काफी अच्छी क्वालिटी यहाँ पर मुझे देखने के लिए मिल रही है। ओवरऑल अगर ब-, दोस्तों अभी हम लोग अगर प्राइजेस के बारे में बात करें तो इस तरह के लगेज जब भी हम लोग मार्केट में अलग-अलग ब्रांड के अंदर लेने के लिए निकलते हैं तो पाँच से छह हजार और सात हजार रुपए तक के लगेज आते हैं। लेकिन ये दोनों जो चीजें हैं मुझे कॉम्बो के अंदर बहुत ही बेस्ट डील में मिली है। सभी डिस्काउंट कट करने के बाद में आठ हजार तीन सौ साठ रुपए मुझे ये पड़ा। एक्चुअली इसकी जो एमआरपी है वो नौ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए है, अप्रोक्सीमेट दस हजार के आसपास का आता है। लेकिन जो कूपन कोड है और जो कैश डिस्काउंट जिसको बोलते हैं, प्रीपेड अगर पे करते हैं तो फाइव परसेंट एक्स्ट्रा मिलता है। सो वो सभी चीजें मैंने लेस करवाई तो आठ हजार तीन सौ साठ में मुझे ये दोनों लगेज पड़े हैं जो मुझे काफी अच्छे लगे। एक्चुअली ये वीडियो बनाने के पीछे का रीजन ये भी था कि मैं खुद जब लगेज को सेलेक्ट कर रहा था तो मुझे बहुत सारी चीजें देखनी थी, लेकिन मुझे इतनी अच्छे से नहीं मिली। और बहुत रिसर्च करने के बाद में जब मैंने इनको मंगवाया और मुझे जब काफी पसंद आया तो सोचा आप लोगों के लिए भी एक रिव्यू वीडियो हो जाए। सो यही पर्पस था इस रिव्यू वीडियो को बनाने का। बाकी आप लोगों को ये दोनों लगेज बैग कैसे लगे, प्राइस के हिसाब से, क्वालिटी के हिसाब से और स्पेस के हिसाब से, कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए जरूर बताइएगा। और इसी तरह के वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं अलग-अलग ट्रैवलिंग एसेसरीज पर तो भी कमेंट करिएगा जरूर। इन सभी चीजों के ऊपर आने वाले समय के अंदर वीडियोस आएगी। सो अंत तक हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। खरीदना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे दूंगा, वहां पर जाकर आप इसको खरीद सकते हैं। So once again thank you very much.